मैं आप सभी के लिए इतना पावरफुल वशीकरण टोटका आज लेकर आया हूँ कि यह कर लेते हैं तो मैं दावा करता हूँ कि सिर्फ एक बार में ही आपका काम बन जाएगा। आप जिस स्त्री को अपने वश में करना चाहिएगा वह स्त्री हमेशा हमेशा के लिए आपके प्यार में पागल रहेगी, आपके बिना एक पल भी नहीं रह पाएगी। सिर्फ आपको एक बार ही करना है। कैसे क्या करना है इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। इसका प्रयोग स्त्री भी किसी पुरुष को अपने वश में करने के लिए कर सकती है और पुरुष किसी भी छोटी उम्र वाली लड़की या शादीशुदा महिला को अपने वश में करने के लिए इसका प्रयोग कर सकती है। यह इतना पावरफुल है कि एक बार ही आपको इस मंत्र को सिद्ध करना है, उसके बाद में आपका काम हो जाएगा। आप कभी भी किसी भी लड़की को अपने वश में कर सकते हैं। कैसे क्या करना है ध्यान से देखते रहिए। आपको जो आप, आप सभी के अगल-बगल में कहीं ना कहीं पीपल का पेड़ जरूर होगा। आपको उसी पीपल के पेड़ के नीचे यह टोटका करना है। कैसे करना है इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, भगा कर नहीं देखिएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। उसके पहले यदि आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। तो आइए बतलाते हैं कैसे इस टोटका को करना है। सबसे पहले आपको करना क्या है, पीपल के पेड़ के नीचे आपको चले जाना है। बुधवार के दिन या मंगलवार के दिन, दोनों में से किसी एक दिन आपको चले जाना है। दोपहर के समय जाना है या रात्रि के समय जाना है। दोपहर के मतलब कि आप 12 बजे से 3 बजे के बीच में कीजिए या रात्रि में जब भी कीजिए तो 12 बजे से 4 बजे के बीच में कीजिए। तो बहुत ही बेहतर होगा कि आप दोपहर में कीजिए, बहुत ही अच्छा होगा। और देखिए आपको करना क्या है, जो मैं मंत्र बताऊंगा इसी मंत्र का आपको उच्चारण करना है, ठीक है। बस उसके बाद में एक बार सिद्ध कर लीजिए, उसके बाद में आप ज़िंदगी में कभी भी 4 5 6 लड़की को भी अपने वश में कर सकते हैं। तो आइए बतलाते हैं मेरे भक्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, एक दीप जला लेना है। दीपक जो दिया होता है दीपक, आपको सरसों का तेल का या देसी घी का दिया आपको क्या करना है, जला देना। 5-6 अगरबत्ती जला करके सामने रख लेना है। उसके बाद में करना क्या है, जो मैं मंत्र बताने जा रहा हूँ इस मंत्र का प्रयोग आपको करना है। जानते हैं 1001 बार, 1001 बार इस मंत्र को सिर्फ एक बार ही पढ़ना है आपको। 1001 बार, सिर्फ एक बार ही इस टोटका को करना है, उसके बाद में आपका काम हो जाएगा मेरे भक्तों। आपको करना क्या है ध्यान से देखिएगा, इस मंत्र को देखिए कैसा है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप लोगों के लिए आसानी होगा इस मंत्र का, ठीक है। चंदन छोड़े चंदन बेल मन मोहिनी नाग, अमुकी के मन रहे हमारे पास, दुहाई अघोरी बाबा की।
यहाँ पे जो देख रहे हैं, यहाँ पे जो अमुकी लिखा गया है, अमुकी है यहाँ पे, इस अमुकी के जगह पे आपको उस लड़की का नाम लिखना है, उस लड़की का नाम बोलना है जिसको अपने वश में करना चाहते हैं, चाहे वो शादीशुदा हो या कुंवारी हो। शादीशुदा हो तो उस औरत का नाम यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद में इस मंत्र को क्या करेंगे, हम एक हज़ार एक बार पढ़ेंगे। और कैसे पढ़ेंगे ध्यान दीजिएगा। पढ़ने का सही तरीका हम आप सभी को बताते हैं। मंत्र तो सब कोई पढ़ लेते हैं, लेकिन ध्यान नहीं देते हैं कि कैसे कैसे क्या किया जाता है। वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए तो समझ में आएगा। आपको करना क्या, अपने आँखों को, दोनों आंखें बंद कर देना है, एकदम क्लियर ही बंद कर देना है, खोलना नहीं है। इस मंत्र को याद कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। जिस लड़की को वशीकरण करना चाहते हैं, जिस औरत को अपने वश में करना चाहते हैं, उसका चेहरा अपने मन में बसा ले, एकदम अपने मन में बसा ले कि हाँ, वो जो लड़की का चेहरा है आपकी आंखों में एकदम झलक रही है। आंखें बंद करने के बाद में एकदम मन में बसा ले, उसका नाम अपने मन में रटते रहे। उसके बाद में इसका मंत्र का आपको एक हज़ार एक बार उच्चारण करना है, एक हज़ार एक बार उच्चारण करना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, जैसे ही एक हज़ार एक बार हो जाए उसके बाद में आपको क्या करना है, वहाँ से घर वापस आ जाना है। उसके बाद में आप निफिक्र हो जाइए मेरे भक्तों, मैं दावा करता हूँ कि 48 घंटे के भीतर में ही वो लड़की आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, मदहोश हो जाएगी, उसके दिलो दिमाग में आपके प्यार का भूत सवार हो जाएगा, वो खुद आपसे मिलने के लिए आएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। इस मंत्र का स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे भक्तों, आप सभी के लिए आसानी होगा। और आपको कहीं भी दिक्कत लगे तो नीचे कमेंट में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। और हाँ, बहुत सारे लोग ठगने के लिए हैं, अपना अपना नंबर दे देते हैं कि मेरे पास कॉल करो, वशीकरण करूंगा, करवा दूंगा, लेकिन वो लोग आपसे रुपया ठगेंगे। किसी को भी एक रुपया भी नहीं दीजिएगा वशीकरण कराने के लिए। मेरे भक्तों, इतना ध्यान में रखना है, किसी को भी एक रुपया ना दे वशीकरण कराने के लिए।